So hello everyone, welcome back to video. This is Ayush and आज अपने साथ में है Tata Punch iCNG। इस कार के अंदर दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूसिव है जो नॉर्मल कार में आपको नहीं मिलती है। एक तो आप लोगों को जो सिलेंडर मिल रहे हैं वो डबल मिल रहे हैं सीएनजी के, दूसरा आपको सनरूफ मिल रहा है। तो मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से दिखाते हुए चलता हूँ कि क्या कुछ चीज़ें हैं। अगेन टाटा का लोगो, ब्लैक कलर की फ्रंट ग्रिल, यहाँ पर थोड़ा सा क्रोम बॉडी कलर और जो बम्पर है वो ड्यूल टोन में दिया हुआ है। ट्राई एरो डिजाइन जो है वो भी यहाँ पर मिल जाती है। आई सी एन जी पैटर्न जो कंपनी का आता है वो यहाँ पर दिया हुआ है। जो बोनेट है, क्रीजेस है, बॉडी की सभी चीज़ें सेम है। यहाँ पर day time running lights, turn indicator और जो हेडलैम्प्स हैं वो यहाँ पर फेस आउट किए गए हैं। ये वाला जो पर्टिकुलर लुक है वो टाटा हैरियर का स्मॉल एडिशन जो है ये दिखाता है। अब आ जाते हैं आप साइड में देख सकते हैं और साइड में यहाँ पे आपको जो व्हील आर्चेस दिखाई दे रहे हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, स्क्वायरिश व्हील आर्चेस दिए गए हैं। अपोलो से लिए हुए टायर है, one ninety five sixty R sixteen profile है, ड्यूल टोन में एलॉय व्हील्स दिए गए हैं, फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आप लोगों को मिल जाते हैं। ओ आर वी एम पे आप लोगों को डबल फिनिश मिलती है, एक piano black finish, matte finish और यहाँ पर टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को रूफ रेल्स मिल जाती है और यहीं से आप लोग देख सकते हैं सनरूफ जो है वो भी यहाँ पर कार के अंदर अवेलेबल है। तो इस पर्टिकुलर कार के अंदर आप लोगों को सनरूफ मिल रहा है, लेकिन इतनी छोटी सी कार के अंदर सनरूफ, ये चीज़ काफ़ी अच्छी करी है टाटा ने। यहाँ पर डोर्स पे आप लोगों को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, again body colour door handle दिया गया है, मैट ब्लैक फिनिश के अंदर बी पिलर मिल जाता है। अगेन थोड़ा सा पीछे आते हैं, पीछे थोड़ा सा रश है, अपन अंदर चले जाते हैं। तो अंदर जो है वो आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को ड्यूअल ट्रीटमेंट मिलता है, एक वाइट कलर और ब्लैक कलर का, और यहाँ पर ये ओ आर वी एम के एडजस्टमेंट, पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स, और इधर अगर आप देखेंगे तो जो स्टेयरिंग है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, रीच जो है वो आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर्स दिए गए हैं, हरमन सोर्स इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। Red white and black colour का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लग रहा है कार के ऊपर। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी, एक यूएसबी पोर्ट और 12 वोल्ट का पावर सॉकेट अगेन मिलता है, ऑटोमेटिक एसी है। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है, रेड इंसर्ट्स कई सारी जगह मिलती है, गियर बॉक्स के आसपास भी मिल जाती है। इधर अगेन ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट जो है वो आपको मिलता है और थोड़ा सा स्पेस मिलता है। बाकी जो स्पीकर्स हैं, जो ट्वीटर्स हैं, वो आप लोगों को डोर्स पे, गेट्स पे यहाँ पर मिलते हैं। Start stop engine, smart CNG है तो यहाँ पर स्विच दिया हुआ है और यहाँ से फॉग लैंप ऑन करेंगे, यहाँ से कार को लॉक या अनलॉक जो है वो आप कर सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ अंदर से इस टाइप का जो सनरूफ है उसका लेआउट ये इस टाइप से दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ये लाइट मिल जाती है, व्हाइट कलर की लाइट है, अगेन काफ़ी अच्छी है। सनरूफ का जो स्विच है ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर आपको कार्ड होल्डर मिलता है सनवाइजर पे। आई थिंक ये थोड़ा सा छोटा है, अगर ये थोड़ा सा बड़ा होता तो अच्छा बात होती। अगेन यहाँ पर आप लोगों को वैनिटी मिरर जो है वो मिल जाता है इस वाले सन वाइजर पे। डैशबोर्ड पे अगेन हार्ड प्लास्टिक ही है, बट स्टिल ये जो टच करने में इसका फील है वो बढ़िया लग रहा है। एम आई डी यहाँ पर दी हुई है जिसका एक्सेस अभी मेरे पास में नहीं है, बट स्टिल जो बेसिक सारे फीचर्स हैं वो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगे। अगर रिव्यू आपको देखना है डेफिनेटली आप लोग देख सकते हैं। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स यहाँ पर दिए गए हैं, वाइपर्स की कंट्रोल्स भी आपको ऑटोमेटिक फंक्शंस के साथ में मिल जाते हैं। अब चलते हैं पीछे और देखते हैं कि पीछे जो है वो कार के अंदर क्या कुछ फीचर्स आपको मिलते हैं। अगेन यहाँ से आपको गाड़ी को ओपन करना है तो गेट की ओपनिंग जो है वो काफ़ी अच्छी है और मैं अंदर बैठ के बताता हूँ तो अगेन जो सीट है इसका लेआउट अच्छा है, थाई सपोर्ट मुझे बढ़िया मिल रहा है। मेरी हाइट 5'10 है और यहाँ पर आपको मैगजीन होल्डर, कार्ड होल्डर या जो भी लाइक आपको न्यूज़पेपर रखना है आप रख सकते हैं। यहाँ पर एक हैंडल है, कोटुक है, इधर भी हैंडल है और कोटुक मिलता है। सनरूफ सॉरी सनरूफ होने के बावजूद भी जो हेडरूम है वो काफ़ी अच्छा है, तो कोई परेशानी मुझे हेडरूम से रिलेटेड यहाँ पर नहीं हो रही है। बट पीछे एसी वेंट आपको नहीं मिलते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस है जहाँ पे आप अपना फ़ोन तो रख सकते हैं, बट फ़ोन का चार्जर जो है वो नहीं मिलता है। ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट ही आपको यूज़ जो है वो करना पड़ेगा। और आर्मरेस्ट जो है वो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है, बट आर्मरेस्ट के ऊपर कप होल्डर जो है वो नहीं मिलते हैं, वो मिस्ड है। और यहाँ पर जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल मिलते हैं आपको, लाइक चारों पैसेंजर के लिए हेडरेस्ट जो है वो एडजस्टेबल दिए गए हैं। तो ये चीज़ टाटा ने काफ़ी अच्छी करी है। और स्टिल जो सीट का लेआउट है, जो कंफर्ट है, जो फैब्रिक है, उसकी क्वालिटी भी जो है वो टाटा ने काफ़ी अच्छी यहाँ पर रखी है। अब चलते हैं, मैं आपको बूट में बताता हूँ कि जो डबल सिलेंडर सिस्टम है इसका आई सी एन जी जो नई टेक्नोलॉजी ये लेके आ रहे हैं वो कैसी है और क्या कुछ चीज़ें वहाँ पर आपको पीछे देखने को मिलती है और उससे बूट कितना सेव हो रहा है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सो, यहाँ पर जो बूट स्पेस है वो सेव कर लिया गया, बिकॉज सीएनजी टैंक लगने के बाद क्या होता है कि जो बूट स्पेस है वो फील हो जाता है, आप लगेज जो है वो रख नहीं पाते हो। बट यहाँ पर जो टैंक्स हैं वो नीचे की तरफ जो है वो पहुँचा दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डबल सिलेंडर यहाँ पर दिए गए हैं। बट एक कौन से इसका ये है कि इससे वेट जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा इंक्रीज होगा, एक सिंगल टैंक होगा और एक डबल टैंक है, तो वेट जो है वो थोड़ा सा इंक्रीज होगा, दैट्स ऑल. बट उसका लाइक एक बोल सकते हैं ना कि कोई चीज़ खराब होती है तो कोई चीज़ अच्छी भी होती है। यहाँ पर जो स्पेस है वो काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है, आराम से आप दो बड़े सूटकेस जो है वो यहाँ पर रख सकते हैं। पार्शल ट्रे भी है जिसपे आप अपने मैगजीन्स वगैरह चाहें तो वो रख सकते हैं। तो ये थी Tata Punch I C N G with sunroof and dual cylinder layout के साथ में। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। ऑटो एक्सपो 2023 में शोकेस करी गई है, प्राइस अभी नहीं है, ये रेंज के बारे में नहीं पता है, जैसे ही पता चलेगा आप लोगों को डिटेल वीडियो मिल जाएगी। Drive safe, ride safe.